Namaskar दोस्तों, आप देख रहे हैं Technical Sagar यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अभिषेक सागर और आज हम बात करने वाले हैं xml के बारे में, जिसकी फुल फॉर्म होती है eXtensible Markup Language. ये क्यों इस्तेमाल होती है, कैसे इसे इस्तेमाल किया जाता है, इसके बारे में आज हम थोड़ी सी बात करने वाले हैं। आपको एचटीएमएल के बारे में तो पता ही होगा, अगर आप मेरे चैनल को देख रहे हैं, आपने स्कूल में भी पढ़ा होगा हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जहां पर कुछ टैग्स होते हैं, उसके अंदर आप डिज़ाइन कर सकते हो, लेआउट बना सकते हो, ठीक है। एचटीएमएल में आप पेजेस बना सकते हो, पेजेस के लेआउट बना सकते हो, सिंपल वेब पेजेस आप आराम से डिज़ाइन कर सकते हो। eXtensible Markup Language में आप डेटा स्टोर कर सकते हो, ट्रांसफ़र कर सकते हो, राइट। उसके अंदर कोई फीड डाल के डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हो। वहाँ पर जो डेटा होता है, जो मार्कअप लैंग्वेज होती है, वो एक्सटेंसिबल होती है, क्योंकि एचटीएमएल में आपको पता है कुछ एक निर्धारित टैग है, वही टैग काम करते हैं। लेकिन xml में आप खुद के टैग लिख सकते हो। जैसे कि मान के चलिए एक रूट टैग होगा जिसका नाम होगा कंट्री, राइट। तो यहाँ पर कंट्री टैग यूज कर सकते हो आप। कंट्री टैग के अंदर फिर आप और टैग यूज कर सकते हो। जो कंट्री टैग होगा वो रूट टैग होगा। जैसे मान के चलिए शुरुआत में आप लिखेंगे ब्रैकेट देके कंट्री, ठीक है, कंट्री टैग खुला। अब उसके अंदर में आप लिखेंगे country one India, country one close, country two Afghanistan, country two close. उसके बाद लास्ट में कंट्री को आप क्लोज कर दोगे। तो जैसे कि एचटीएमएल में मार्कअप लैंग्वेज होती है, जो एचटीएमएल होती है उसमें जैसे स्टार्टिंग टैग होता है, एंडिंग टैग होता है, xml में भी ऐसा ही होता है। लेकिन यहाँ पर आप अपने टैग खुद बना सकते हो और यहाँ पर मार्कअप आप खुद दे सकते हो। ये होता है डेटा को ट्रांसफ़र करने के लिए। कई केसेस में ऐसा, ऐसा होता है कि जो हमारा डेटा होता है वो हमें लेआउट नहीं बनाना, हमें डिज़ाइन नहीं दिखाना, हमें सिर्फ ऐसी एक स्क्रिप्ट बनानी है, एक ऐसा हमें लैंग्वेज की ज़रूरत है जो सिर्फ हमारे डेटा को कैरी कर सके, राइट। एंड्रॉयड में भी आपने देखा होगा, अगर आपने एंड्रॉयड की कुछ फाइल्स खोली हैं या कभी आपने एंड्रॉयड डेवलपमेंट किया है तो वहाँ, या आपने कभी इनकम टैक्स भरा है, I am sure यहाँ पर सब यंग लोग हैं तो मेरे ख्याल से किसी ने इनकम टैक्स नहीं भरा होगा, लेकिन अगर आप कोई बुजुर्ग, आपकी उम्र है थोड़ी, या आप अभी जॉब वगैरह करते हैं, आपने इनकम टैक्स भरा है तो आपको पता होगा जब आईटीआर इनकम टैक्स रिटर्न आप भरते हैं तो जब फाइल करते हो इनकम टैक्स तो सारी डिटेल अपनी शीट में डालते हो, वहाँ से एक xml फाइल जनरेट होती है, फिर उसको आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में सबमिट कर देते हो, वो लोग देखते हैं। तो वहाँ पर क्या कॉलम बने होते हैं, जैसे आपकी कोई सैलरी है तो सैलरी का कॉलम होगा, सैलरी का टैग होगा xml में, उसके बीच में आपकी सैलरी की वैल्यू होगी। आपके जो एक्सपेंसेस हैं और आपके जो सारे जितने भी प्रोविजंस वगैरह हैं वो सब टैग्स में ही लिखे होते हैं, ठीक है। तो उसको डेटा को फिर उस xml फाइल को ट्रांसफ़र कर दिया जाता है और वो जो xml का स्ट्रक्चर होता है उनकी मशीन समझ जाती है। वो ये समझ जाती है कि सैलरी वाले टैग के अंदर अगर कोई चीज़ है तो वो सैलरी है, राइट। तो ये पूरा स्ट्रक्चर बताती है। आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो डेटा को, आप सर्वर तक डेटा भेज सकते हो, सर्वर से डेटा आ सकता है। अब वेबसाइट्स में एच टी एम एल और xml दोनों का ही यूज़ होता है। क्यों? क्योंकि लेआउट के लेआउट के लिए तो एच टी एम एल हो गया ना, उसके डेटा को स्पेसिफाई करने के लिए, डेटा की यूनिट मतलब बताने के लिए कि कौन सा डाटा कहाँ पर है, एक तरीके से ये डेटाबेस भी कह सकते हो आप इसको, क्योंकि ये भी डेटाबेस की तरह जैसे एसक्यूएल में स्टोर होता है उस तरीके से यहाँ पर टेबल के फॉर्म में नहीं होता है, टैग्स के अंदर डेटा स्टोर होता है। और आपने देखा होगा कि जब आप किसी वेब पेज को सेव करते हो, सेव एज करते हो, तो एच टी एम एल फाइल्स के साथ साथ xml फाइल्स भी होती है। तो ये कॉन्फ़िगर करने के लिए, डेटा ट्रांसफर करने के लिए यूज़ होता है। आई होप इसके बारे में आपको पता चल गया होगा। और इस वीडियो के बाद, बताने के बाद अगर आपको अब भी समझ नहीं आया तो इसके बाद मैं आपको एक छोटा सा प्रैक्टिकल दिखाऊंगा, एक छोटी सी प्रैक्टिकल वीडियो दिखाऊंगा, जहां पर मैं आपको अच्छे से डेमोन्स्ट्रेट करूंगा कि xml फाइल कैसी दिखती है और कैसा उसका स्ट्रक्चर होता है और वो कैसे काम करती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा और इसे शेयर भी करिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.
Okay, आप यहाँ पर देख सकते हो मैंने xml फाइल ओपन की हुई है। इस फाइल का नाम है नोट और इसका एक्सटेंशन है डॉट xml, ठीक है, eXtensible markup language. अब इसे एक्सटेंसिबल क्यों कहा जाता है, उसकी वजह यह है कि इसके जो टैग हैं आप देख रहे हो ना, ये ये खुद ही बनाए जा सकते हैं। जैसे कि एच टी एम एल में तो लिमिटेड होता है कि बॉडी टैग होगा, उसके बाद हेड टैग होगा, टाइटल टैग होगा, लेकिन xml में आप अपने खुद के टैग बना सकते हो। xml का प्रयोग डेटा स्टोरेज और डेटा ट्रांसफ़र में होता है, जैसे मैं बता चुका आपको। तो आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पर पहले इसका डिस्क्रिप्टिव है, डिस्क्रिप्टिव लाइन है, और यहाँ पर बताया हुआ है कि ये xml का वर्जन कौन सा है, कौन सी इनकोडिंग है इसमें। उसके बाद यहाँ पर नोट टैग शुरू हुआ है, ठीक है। और आपको पता होगा एच टी एम एल में ऐसा टैग नहीं होता है, यहाँ पर नोट शुरू है। तो इसका मतलब ये जितनी भी चीज़ इसके अंदर आएगी ये नोट उसमें आएगी, ठीक है। कोई नोट है, कोई नोट लिख रहा है। अब नोट के अंदर अंदर क्या चीज़ें हैं, उसके बाद है टू, तो ये कहाँ जाना चाहिए, टू टैग के बीच में आ रहा है, देखिए टू टैग खुल रहा है, ये टू टैग बंद हो रहा है, इसके बीच में वैल्यू क्या है, टोव, तो ये नोट किसके लिए है, टोव के लिए। अब उसके बाद फ्रॉम टैग है, क्योंकि यहाँ पर आप अपने खुद के टैग लिख सकते हो तो यहाँ पर कोई बाउंडेशन नहीं है। तो यहाँ पर डेटा स्टोर है, फ्रॉम मतलब का किसकी तरफ से जा रहा है नोट, ये जानी की तरफ से जा रहा है या जैनी, जो भी कह सकते हो आप। <laughs> उसके बाद हेडिंग है, उसकी हेडिंग क्या होगी नोट की, रिमाइंडर, और हेडिंग बंद हो रही है। यहाँ पर खुद के टैग है, जैसे आप गौर कर रहे हैं, हेडिंग फ्रॉम टू, उसके बाद बॉडी, और यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि बॉडी हो, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हो, लेकिन ध्यान रहे कि जिससे शुरू कर रहे हो उसी से आपको इसे एंड भी करना है। तो एच टी एम एल की तरह इसमें आपको एंडिंग करनी पड़ती है, लेकिन इसमें आप खुद के टैग अपने बना सकते हो। और फाइनली हमें अपने रूट टैग को क्लोज करना है। हमारा रूट टैग क्या है, ये क्या चीज़ है, ये नोट है, इसका रूट टैग क्या होगा, नोट, ठीक है।
ये देखिए नोट क्लोज हुआ, यहाँ नोट ओपन हुआ। तो अगर आपको एच आती है तो आप इसको बहुत जल्दी सीख जाएंगे, ऐसा कुछ भी इसमें कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। जैसा कि मैं आपको बता चुका, इसको डेटा स्टोर करने में और डेटा ट्रांसफ़र करने में इस्तेमाल किया जाता है। अब स्टोर करने में क्यों? क्योंकि यहाँ पर हर चीज़ें सिस्टमेटिक वे में स्टोर है। अगर कोई चीज़ टू वाले टैग के बीच में है तो मशीन को ये पता रहता है कि ये चीज़ टू है, और फ्रॉम के बीच में होगी तो ये पता चलेगा कि ये चीज़ फ्रॉम वाले कॉलम में आती है, फ्रॉम वाले टैग के अंदर आती है, तो ये फॉर्म में फ्रॉम में है। तो जब डेटा हम स्टोर करते हैं, अब डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है और डेटाबेस के साथ हम आ, कुछ काम करते हैं, डेटा को स्टोर करते हैं, तो वहाँ पर हमें डेटा सिस्टमेटिक मैनर में स्टोर करना पड़ता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सिस्टमेटिक वे में ये स्टोर है। I hope आप इसको अच्छे से समझ गए होंगे। आप खुद भी आ, अपना रिसर्च कर सकते हैं, गूगल पर सर्च कर सकते हैं। डब्ल्यू थ्री स्कूल्स करके एक साइट है और बहुत सारी साइट है जो आपको सिखाती है ये लैंग्वेजेस के बारे में। आप वहाँ जाके प्रैक्टिकल भी कर सकते हैं। तो जाइए, सीखिए। Good bye.